हेलो दोस्तो आज हम बात करेंगे चॉइंट स्पैन मतलब के जोडों का दर्द यहां हम जानेंगे जोडों के दर्द के कारण के बारे में और इसके ट्रीटमेंट के बारे में चलिए दोस्तो शिरू करते हैं चॉइंट स्पैन जोइंट स्पेंड के क्या क्या कारण हो सकते हैं जैसे कि स्टेंड के कारण जोइंट स्पेंड हो सकता है स्प्रेंड मतलब कि मौच के कारण जोइंट स्पेंड हो सकता है या टेंडिन आइटिस के कारण जोइंट स्पेंड हो सकता है अगर देखिए टेंडन्स में इंफ्लामेशन हो जाता है तो इसको हम टेंडिनाइटिस के नाम से जानते हैं क्योंकि आइटिस मतलब होता है इंफ्लामेशन या जॉइन्ट स्पेंड का कारण फाइब्रो मैलेजिया हो सकता है यहाँ पर दिखिए टर्म है ऐल्जिया ऐल्जिया मतलब होता है पैन या धर्ड अगर दिखिए मसल फाइबर में पैन होता है तो यहाँ पर मसल फाइबर के कारड जोइंट स्पैन देखने को मिल सकता है या osteoarthritis के कारड joint span हो सकता है क्योंकि osteo मतलब होता है bone और आर्थर मतलब होता है joints और itis मतलब होता है inflammation तो हड़ी के चोड़ों में अगर inflammation होता है इसको भी हम joint span के नाम से जानते हैं या rheumatoid arthritis के कारड़ भी joint span हो सकता है जॉइंट स्पेंट में पेसेंट को क्या-क्या जनरली मेडिसिन रिसक्राइब कर सकते हैं यहाँ पर पेनकिलर और इस्ट्राइडल मेडिसिन और इसके साथ केलसियम बाइटमिन टी-3 और नियूरोकाइंट कोल्ड टेबलेट का यूज़ किया जा सकता है तो पेनकिलर में जैसे के जीरोडॉल SP, जीरोडॉल SP के अंदर aciclofenac चोकि पेनकिलर होता है इसी के साथ साथ सेरेशियो पेप्टि डेस और पेरसीटमोल रिजेंट होता है तो जीरोडॉल SP को पेसेंट को दिन में दो बार लगभग एक सबता तक पेसेंट को दे सकते हैं सब्द होता है या सोन टर्म होता है उनको हम स्ट्राइडल मेडिसिन के नाम से चानते हैं तो प्रिडनी सॉलोन की 5 मिली क्रेम या 10 मिली क्रेम टोस पेसेंट को दिन में एक बार या दो बार एक सब्दा तक दे सकते हैं इसके लाबा कैलसियम और बाइटमिन इसको पेसेंट को दिन में एक बार ऐसा ओडी एक सब्दा तक दे सकते हैं और निरोकाइंट कोल्ड निरोकाइंट कोल्ड जो की एक मल्टी बाइटमिन और मल्टी मिली दल्ग के अपसियूर होता है इसको सोने से पहले दूद के साथ पेसेंट को प्रेस्क्राइब कर सकते हैं इन मेडिसिन के अलावा हिमालिय का रुमालिय इसको जॉइंट्स पर लगा कर इससे मसाज अतलब के मालिस कर सकते हैं या रुमालिय के अलावा आमनी जेल को जॉइंट्स पर लगा कर मसाज कर सकते हैं